नवस्कार दोस्तों गार्गी क्लासेश पर आपका स्वागत है डेटा आज की 19 जुलाई 2021 और देख लेते एंडियन एक्सप्रस के इंपॉर्टन न्यूज जो भी हम डिसकस करने वाले हैं फस्ट आर्टिकल हम डिसकस करेंगे एक इसराइली फेगिस स्पाइवेर का अटेक हुआ है जिसमें हमारे जो यूनियन गवर्मेंट में मिनिस्टर्स हैं उनकी फोन टैपिंग हुई है उनकी अकाउंट से इन्फरमिशन निकाली गई है साथ में ऑपोजिशन पार्टी जो ल क्रिप्टो करेंसी से रिलेटिड क्रिप्टो करेंसी बैंक इंडिया में प्लान हो रहा है इंडिया में किस तरीके से काम करेगा और रास्ता भी कौन सा निकाला है कॉपरेटिव जो क्रेडिट सोसाइटी होती ना क्रेडिट कॉपरेटिव सोसाइटी जिन में कोई रेगु उपर उनके बारे में जानेंगे सुप्रीम कोड के सामने है यह मुद्दा प्रीवियस वर्डिक्ट क्या है वो भी देखेंगे और हबबला टेलीसकोप के बारे में भी जानेंगे कि ग्यूत की ओई बनता है जबकि हमें पता है कि हेल्थ केर एक्सेसिबिलिटी बहुत ही कम है एक पॉइंट हागा हम का वो निकाल लेंगे इसके लावा इसके लावा वर्ल्ड पेज एकॉनमिक पेज और स्पोर्ट पेज इनके समरी लेंगे एक भी ऐसी नियूज इतनी ज्यादा इंपोर्टन नियूज इसको हम डीटेल में देखें ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं डीटेल में डिसकुशन को मौनसून सेशन स्टार्ट होने से पहले ही काले बादल मंडरा गए कुछ बात ऐसी है कि दो मिनिस्टर्स के फोन्स और इसके लावा तीन ओपोजिशन लीडर्स के फोन्स इनके जो फोन पे है वो सर्वीलियंस लेकी गई है रिपोर्ट में ये चीज रिलीज होकर किया ही है मुद्दा है ये कि अभी एक मौनसून सेशन आज से स्टार्ट हुआ है मंडे था आज से तो आज से स्टार्ट हो रहा है तो पार्लेमेंट के शुरू होने से पहले ही आप देखो कि एक एनेसो ग्रूप की पेगिसस स्पाई वेर उसका अटेक होता है लगबग तीन सो लोगों के उपर नजर रखने का तरीका सर्वीलियंस ठीक है कि ये लोग बात क्या कर रहे है और वो इन्फरमेशन चुरा करके और फिर वहां पर ले जाये जाएगा कहां पर इसराइल में जो एनेसो ग्रूप है वहां पर तो एक तो आप देखोगे पेगेसस ये क्या है त ये अप्लिकेशन टाइपी तो जैसे ही वाटसाप के ओपर मैसेज आता है उसके ओपर कोई क्लिक करता है तो वो इंस्टॉल हो जाता है उनके फोन में और उन फोन में जो भी कुछ एक्टिविटीज होती है उन एक्टिविटीज को ट्रेस किया जाता है तो ऐसे में हमारे जो constitution में article 21 में fundamental right to privacy unwissaged है उसका बिलकुल clear ये violation है ठीक है तो ये चीज़ बताई जा रही है अब देखते हैं होता है क्या क्योंकि अभी तक तो लगबग 300 mobile phone numbers हैं वो verify हुए हैं जनमें minister भी हैं opposition leaders भी हैं journalist भी है legal community के लोग भी है businessman भी है government official scientist मतलब एक लंबे list अकरेटेगरी के अगर बात करे तो तो ये चीज़ बहुत ही जादा एक कह सकते हैं कि एक breach है ठीक है हमारी sovereignty का तो अब देखते हैं आगे क्या मुद्दा बनता है फिलाल तो ये report हमारे सामने है बाकी आगे इतना कुछ important ये जो main था वो देखा इसके लाव दूसरी news पर चलते है next news है देखो इंडिया में cryptocurrency bank plan हो रहा है इंडिया में operations के लिए और route लिया जा रहा है cooperative ठीक है जो सहकारी जिसमें लोग साथ में आ करके और फिर काम करेंगे ठीक है और काम करते है cooperative sector में ऐसे में क्या होगा कि RBI के rules स से थोड़ा सा relax मिल जाएगा क्योंकि cooperative credit societies है उनके उपर RBI की regulation ना निकरके वो society के तौर पर register होती है ठीक है तो crypto currency क्या होती है एक simple सा ये तरीके की virtual currencies होती है जो की केवल online platforms पे काम करेगी ठीक है इनके लिए ना तो कोई central regulator होता है ना इनके लिए कुछ और इनके लिए कोई government की backing होती है इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया में अभी तक इनको legal status नहीं दिया हुआ है तो ऐसे में crypto currencies की जितने भी आप देख सकते हो जैसे bitcoin का नाम आता है कभी कोई से coin का नाम आता है ये सारे coins को अभी तक इन virtual currencies को हमारे आपर acceptance नहीं मिली हुई है even RBI ने तो अ cryptocurrencies को regulate करने की बड़ी important ज़रत है अभी तो उसके लिए देखो एक तो regulation लेकर के आना और RBI उस तरफ काम भी कर रहा है साथ में ये भी प्लान चल रहा है कि RBI अपनी खुद की एक cryptocurrency launch कर दे जिसके basis पे virtually transaction किये जा सके देखो होता क्या है ये जो cryptocurrencies ना जैसे bitcoin की बात करें इनको लोग purchase करके इसमें अपना पैसा invest करके रख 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 आ हैं बहुत लोगों ने तो ऐसे में जब तक कोई clear law नहीं आता हमारे इंडिया में तब तक क्या होता इंवेस्टर्स के लिए भी थोड़ा doubtful एक scenario create होता है अब देखो सबसे बड़ी बात क्या है कि RBI ने अभी तक इ private virtual currencies को तो ऐसे में आप कैसे इंडिया में एक cooperative sector में एक cryptocurrency bank launch कर दोगे तो मुद्दा है proposal की चीज का है कि cryptocurrency bank जिसका नाम रहेगा cash वो launch होने की बात की जा रही है और उसमें banking operation किये जाएंगे जैसे की virtual currencies हो गई bitcoin और जो दूसरी जो currencies होती है जैसे रुपया डॉलर इनके अंद कर रहे हैं तो रुपय में भी transaction हो जाएगा तो रुपया आप जानते हो हम UPI का इनका use करके हम transfer करते रहते हैं एक दूसरे को तो इस concept को release करने में काम लिया जा रहा है loophole that is credit cooperative society का root इसमें क्या हो जाएगा कि RBA की पकड़ कम रहती है credit cooperative society अब credit cooperative society क्या होती है जो members है जिन लो एक अपनी institution open नहीं कर सकते bank open नहीं कर सकते तो वो क्या करेंगे सारे मिलकर के अपनी एक society बिना लेंगी cooperative society अब उसमें क्या हो जाएगा कि वो loan देने की व्यवस्ता करेंगे तो अपने खुद के लोगों इन्ही members में से किसी नहीं किसी को loan की जरुद पड़ेगी कि कभी इस इसको अपनी firm में invest करना है कभी इसको अपनी firm firm में invest करना है तो वो एक साथ collectively पैसा कटा करके और फिर उस पैसे को एक दूसरे को ब्याज पर देते रहेंगे और ऐसे यह system काम करता रहेगा बोला सेम इसी क्रेडिट cooperative society के concept के ओपर हम यहां पर casha bank launch कर रहे हैं ठीक है casha का य crypto friendly financial institution Unicast उन्होंने इंडिया में आप देखोगे United multi state credit cooperative society के साथ मिल करके काम करने की बात की है कि हम साथ में मिल करके एक ऐसा crypto currencies का bank launch करेंगे जहां पर आप देखोगे कि एक single saving account होगा ना तो उस single saving account में crypto currencies से भी और जो fiat currency जैसे रुपिया हो गया उनके अंदर भी लेन देन आसानी से किया जा सकेगा तो यह provision यहां पर हम देख सकते हैं इसके अलावा bank जो है यह जो यह जो बैंक होगा यह बड़ा ambitious काम रहेगा जिसमें crypto currencies जिन भी लोगों ने purchase कर रखे हैं वो लोग वहां पर पैसा invest कर पाएंगे वो लोग member बन सकते हैं अपना account खोल सकते हैं इस concept के ओपर काम करने वाला है यह credit cooperative society based cryptocurrency वाला bank और government भी अपनी तरफ से क्या कर रही है कि इन cryptocurrencies को regulate करने के लिए जल्दी से कानून लाया जाए देखो RBA से जब पूछा गया RBA से जब मतलब यह जो अभी आप देखोगे यहां पर यह United multi-state credit cooperative society जो की Indian entity है और Unicas जो की first cryptocurrency friendly financial institution है यह दोनों मिलकर के काम कर रहे हैं तो ऐसे में यह United multi-state credit cooperative society के जो leader है जिन्होंने इस cryptocurrency bank को approval देनी कोशिस किये और कहा कि हम इंडिया में इस सीज को tackle कर डेंगे तो उनसे जब पूछा गया कि भई आपने क्या RBA से permission ली तो इन्होंने बोला कि हम registration कराएंगे societies act के तहत तो ऐस और उसको एक वल प्रोवाइड करेंगे तो ऐसे में RBA की permission की हमें ज़रुत है नहीं इसके अलावा United की बात करें तो United जो है यह credit cooperative society बोले यह national federation of urban cooperative banks and credit society limited इसका member भी है इसमें membership भी है हमारी credit cooperative society की number two जिसमें membership number 1753 इसके अलावा जो Indian standard organization ISO की बात करें तो 9001 clause 2008 का हमारा quality management system में भी हमारा certification लिया हुआ है तो बोला हर तरीके से हमारी credit cooperative society को जो है वो approval मिला हुआ है तो बोला banking business में तो क्या होता है आप deposits लेते हो फिर उसके बाद में लोन देते हो और बहुत सारे आप programs को implement करते हो जबकि credit cooperative society में क्या होता है यहाँ पर जो members है वो अपना पैसा एक जिग से को response नहीं दिया है इस question के ओपर बाकि आने वाले time में जरूरिसका response definitely हमें देखने को मिलेगा तो यह है पुरा मुद्दा ठीक है कि RBI को bypass करते हुए credit cooperative society मिल करके और फिर बाद में काम कर रही है कि क्यो ना हम एक virtual crypto cryptocurrency bank को उसको launch कर दें cash ठीक है बाकि time देखेंगे आगे च वो समझ में आ जाएगा तो मुद्दा बड़ा असान रहेगा रहना है divorce लेना है और A कहता है कि जी नहीं बिल्कुल भी मैं इस चीज के लिए allow नहीं करता हूँ तो इस case में क्या हो जाएगा कि अगर ये A क्या demand करेगा conjugal rights की कि बही मुझे मेरे शादी के आधार के उपर वैवाहिक जो मेरे अधिकार है उनको आप बहाल करो ठीक है तो इसमें इनको बोल दिया जाएगा conjugal right कि शादी के बाद के जो सामाजिक अधिकार है वो मिले इसमें क्या होता है कि B किसी एक society से belong करती है मान लो city से आती है वो किसी अपनी colony से अपन family से belong करता है तो ऐसे में A का B के साथ जो रिष्टा है उस रिष्टे के चलते इसकी family के उपर अधिकार similarly B का रिष्टा A के साथ में है तो B का A के through A की family के उपर अपना खुद का अधिकार तो यह होता है conjugal rights ठीक है तो एक दूसरे की society के उपर वो एक दूसरे का अधिकार त और फिर criminal laws की बात करो जिसमें कि मान लोगे किस individual ने A ने अपनी wife B का murder कर दिया ठीक है तो उस case में वहाँ पर उसके जो भी criminal cases जो चलेंगे A के against में या फिर जो भी इनके बीच में disputes हैं उनको settle करने के लिए वहाँ पर conjugal rights का provision किया जाता है जैसे कि कोई criminal मुद्दा आ गया कि ओफेंस का कि हाँ एक दूसरे के ओपर अटेक कर दिया या फिर यह मानों की जो domestic violence के जो cases आता है वो आ जाए तो ऐसे में वहाँ पर payment के requirement हो जाए तो उन सारी चीजों में आप देखो conjugal rights की बात की जाती है हमारे यहाँ पर section 9 of Hindu marriage act वो recognize करता है conjugal rights के इस aspect को जिसमें यह क को अधिकार दिया जाए ठीक है तो यह चीज यहाँ पर निकल के आती है इसमें Muslims के जो personal laws है वो भी उनमें भी provision दिया हुआ है तो जो divorce act है 1869 का उसमें भी है जिसमें कि Christian families को govern किया जाता है और Hindu marriage act उसमें भी यह provision दिया हुआ है conjugal rights के बारे में पर हमारे यह जो conjugal rights की बात क rights को repeal कर दिया कि भई इन अधिकारों को आप बहाल नहीं कर सकते हो अगर कोई एक individual भी अपनी separation चाता है दूसरे के साथ में अपने life partners हैं तो वहाँ पर ए अगर ना चाहे तो कोई फरक नहीं है बी की यहाँ पर जो rights हैं उनकी protection का भी ध्यान रखना पड़ेगा कहने का थे definitely society के लोग थे जिसमें parents हो गए दोनों तरफ से या और relatives हो गए तो ऐसे मैं बोले society को एक easy और conducive environment प्रोवाइड करने के लिए A और B को साथ में लाया गया था तो ऐसे मैं अगर B separate होना चाहे और A कहे कि मैं separate नहीं होना चाहता तो उस case में इनके बीच में अधिकारों का जो provision है उसी को conjugal right बोला जा रहा है ठीक है तो B क्या करेगा कि मुझे तो separate होना है मुझे A के साथ में रहना ही नहीं है अब साथ में रहने को हम क्या बोलते हैं cohabitation ठीक है आप habitation का मतलब कहीं पे रहो और फिर cohabitation का मतलब कि आप एक particular place को एक room को आप share करो तो वहाँ पर आ अगर वहाँ पर court के पास में मुद्दा पहुँच गया और A के जो conjugal rights हैं वो अगर दे दिये गए तो उस case में फिर B की जो खुद की right to privacy है या फिर वो जो right to life है जो अपना separately dignified manner में रहना चाहे तो उसका violation होता है तो ऐसे में 1970 में United Kingdom ने देखो इसको repeal कर दिया था तो अगर ये concept समझ में आ गया है तो अब article समझने में कोई जोड नहीं आगा देखो आने वाले हफतों के अंदर Supreme Court में expected है कि जल्दी से जल्दी ही आप conjugal rights को लेकर के बातचीत होगी ठीक है जो भी किसमें Hindu personal laws के तहत ठीक है 2009 में तीन judges की bench ने Supreme Court में ये कहा था कि हम किसको किया जाएगा section 9 को Hindu marriage act of 1955 जिसमें क्या कहा जाता है कि भई कोई भी एक individual यहाँ पर देखो conjugal rights के provision क्या है section 9 क्या बोलता है कि एक भी दोनों spouses में से पती और पतनी में से एक भी अगर चाहे कि हमारी शादी बची रहे तो उस एक के अधिकारों को protect करना क्योंकि उनके बीच में शादी है भी तो चाती है कि separate हो जाओ या भी चाता है कि separate हो जाओ पर ए जो है वो क्या कह रहा है कि भई मुझे तो शादी में रहना है तो उस case में A के rights को protect करने के लिए section 9 वहाँ पर डाला हुआ है तो उसको challenge करने की बात की जारी है conjugal rights क्या होता है यह मैं आपक देखो इसमें simple सी बात है कि एक कोई सा भी एक spouse दोनों पेर couple में से कोई भी एक spouse जो है वो refuse कर दे कि भई मैं तो साथ में रहने के लिए बिल्कुल ready नहीं हूँ तो ऐसे में वो फिर बाद में family court के पास में जा सकती है और जा सकता है या जा सकती है जो भी है कि भई मुझे तो यह शादी खतम करनी है फिर उसके बाद में देखो court जो है वो कुछ decree देगा कुछ order देगा उसको फिर बाद में follow करना होता है उसमें देखो chances तो यह रहता है हमारे इंडिया में कि कैसे भी करकि cohabitation को continue रखा जाए जिसकी वज़े से कि society में एक जो continuous जो एक institution है marriage का institution वो continue बना रहे अब बात क्या हो जाती है कि मान लो divorce का case unilaterally किसी एक ने डाल दिया जैसे A और B का मैं बार बार case ले रहा हूं B ने जाके और case दायर कर दिया कि भाई मुझे तो अलगी रहना है पर दूसरा बंदा जो है counterpart है वो कहता है कि जी बिलकुल भी मैं अलग नहीं रहना कि भई ये क्या हमें continue करना चाहिए क्योंकि मुद्धा क्या आता है right to privacy का क्योंकि conjugal right अगर एक individual को आप देते हो मान लो कि A है वो शादी को बचाना चाता है B शादी को तोड़ना चाता है तो ऐसे में चाता है चाती है समझ रहो गन्फ्यूज मत हो जाना कपल की बात कर रह रहना चाहे और फिर बात में अगर conjugal rights वहाँ पर दे दिये गए इसका मतलब क्या हो गया B चाहे या ना चाहे उनको साथ में रहना पड़ेगा और तो ऐसे में फिर B के जितने भी fundamental rights है जिसमें right to privacy जिसको हमारे आपर 2017 में पहले ही Supreme Court की no judges की bench ने fundamental right बोल दिया तो वो चीज violet होना शुरू हो जाएगी तो एक तो fundamental right आपने बना दिया right to privacy और दूसरी तरफ आपको habitation की बात कर रहे होगी साथ में रहना पड़ेगा जबकि B जो है उसाथ में रहना ही नहीं चाहती या चाहता है तो ऐसे पर इस्तिति में क्या जाता है यहाँ पर सवाल आ जाता है कि एक बार check करो कि हमें conjugal rights के restitution के तरफ आगे बढ़ना है या नहीं अभी तक जो कुछ भी यह देखो प्राइमा फेस ही या फिर जो कुछ भी हम देखें कि settlement यह होता है कि matter जो है वो इस तरीके से set हो जिसके की marriage institution को बिलकुल खतम ना किया जाए अब देखो फिर बाद में करने के चक्कर में फिर बाद में marital rape की case जाने लग जाए ठीक है उसमें ज्यादा problem हो जाती है ऐसे में देखो vulnerable कौन हो जाती है women तो उन चीजों को ध्यान में रखते हुए फिर बाद में अब आगे bench जो है वो देखेगी बात को अब देखो हमारे पास में इसके पहले केस का नाम है सरोज रानी वर्सेज सुदर्शन कुमार चंदा फिर मुद्दा जाता है इसके बाद में दिल्ली हाई कोट और आंदरपरदेश हाई कोट का case है 1983 में एक single judge bench आंदरपरदेश हाई कोट ने ये कहा कि ये जो provisional section 9 of hindu marriage act बोला इसको खतम करो क्योंकि इसमें जो counterpart जो free होना चाता है जो अपने आपको बिल्कुल separate करना चाता है आप उसके उपर अगर sexual cohabitation को allow करते हो या push करते हो तो फिर बाद में वो तो dignity के against में गया तो आंदरपरदेश हाई कोट ने इसको struck down कर दिया था फिर दिल्ली हाई कोट में मुद्दा जाता है एक दूसरे case म टी वेंकता सुबाया ठीक है इनके बीच में केस था और justice पी चौधरी ने ये बात बोली थी कि right to privacy को आप violet नहीं कर सकते हो तो ऐसे मैं section 9 of this particular act इसको struck down कर दिया था फिर बात आती है दिल्ली हाई कोट की single judge bench ने उन्होंने ये कहा कि भई हमें कैसे भी करके शादी का जो एक पवित्र रिष्टा है इसको continue बनाए रखना है और उसमें फिर section 9 को upheld कर दिया उसके इसका नाम है हरविंदर कौर वर्सेज हमरेंदर सिंग चौधरी तो ऐसे में इसमें क्या बात हो गई section 9 को upheld कर दिया फिर बात जब ultimately supreme court में पहुंशती है तो supreme court ने दिल्ली हाई court वाली आगे क्या वो अब देखते हैं आने वाले हफते के एक दो हफतों के अंदर जो भी बात चीत होगी वो देखेंगे ठीक है फिर शादी की बात अगर आती है तो शादी का relation का मतलब क्या होता है वो सारी चीज़े बताई हुई है मुद्दा में था वो हमने समझा आगे चलते नेक्स्टर देखो ग्लिच देट हाल्टेड वोक अन हबल फॉरम मंत देखो हबल जो है वो एक टेलिस्कोप है यहां पर आप देखनो लिख लो इसको कि हबल टेलिस्कोप नासा की द्वारा लॉंच हुआ था 1990 में और अभी तक सबसे जादा जो रिसर्च होई है स्पेस से रिलेटेड वो इसी हबल टेलिसकोप की रिसर्च के बेसिस पे हुई है अठारा अजार से जादा यहां पर पेपर्स पब्लिच किये जा चुके हैं इस पर्टिकिलर अब्जर्वेटरी के बेसिए यह फ्लॉट कर रही है बिल्कुल स्पेस में ठीक है और अब्जर्वेशन इसको फिर बाद में करेक्ट किया गया और करेक्शन के बाद में फिर बाद में यह सही से काम करना शुरू कर गई यह कि पहली बार नहीं है इसके पहले भी पावर कंट्रोल यूनिट फेल हो चुकी थी ठीक है तो उसके बाद में फिर वो करेक्शन कर दिया गया अच्छे स blast होकर कि फिर बाद में expand होता जा रहा है लगातार तो Edwin Hubble के नाम पर जो astronomer थे उनी के नाम पर यह observatory थी जो कि first major operation telescope है जो कि space में लगातार काम कर रहा है और April 1990 में इसको launch किया गया था और NASA की website के तहट अगर देखें तो Hubble के लिए आप देखो यह most significant advance बताया गया है evolutionary काम इस Hubble telescope ने किया था लगबग 18,000 research paper हो चुके हैं ठीक है और एकदम zoom लेकर के बिलकुल deep space के अंदर भी images correct करने में यह successful रह चुकी है यहाँ पर आप देख सकते हो ionized gases के बारे में भी research करना क्योंकि आप देख सकते हो कि helium, hydrogen यह ऐसी gases है यह ऐसा elements है जिनसे हमारे universe maximum जो composition है वो इनी से होई हुई है ठीक है तो specific day सब सारी चीज़ें एकदम accurately यह collect करके देती है तो यही चीज़ है पूछा तो यह जा सकता है कि recently Hubble telescope news में था या फिर match the following में Hubble और ड्रेश लगा कर कि USA लिखा हुआ हो तो आप टिक लगा देना या फिर NASA लिखा हुआ टिक लगा देना आप ओके आगे चलता है next जो article है that is about healthcare in India rarely an election issue despite limited access बहुत ही कम accessibility available है healthcare facilities की उसके बावजूद elections में इतनी ज्यादा इसके उपर बातचीत नहीं होती अब आप देखो कि जब elections होते हैं तो किवल 1% ऐसे voters हैं जो consider करते हैं कि health issue के उपर कौन सी party बात कर रही है health को ध्यान में रखते हुए कौन party vote मांग रही है और health infrastructure को increase करने की बात कर रही है तो ऐसे में जब से COVID-19 outbreak हुआ उसके बाद में आपको पताया भी recent elections जितने भी हुए हैं उन सब में यही चीज निकल के आई है कि 1% से कम voters हैसे हैं जो कि elections के time पे health issue के ओपर ध्यान देते हैं बाकी चीजे तो देखो सर्वे का वो बताया हुआ है main चीज इतना ही है कि जब तक आप political issues के इशू नहीं बनाओगे किसी भी मुद्दे को जैसे आप देखो western countries में कल पर से एक news बढ़ रहा था मैं जिसमें बताया जा रहा था कि climate अभी तक भी votes के लिए इतना issue नहीं बनाए इसकी लिए एक example आप देखो कि जो बाइडन का election हुआ आपको पता है तो जो बाइडन के election में उन्होंने climate के लिए बड़ी important बाते कही थी तो उसका असर बहुत पड़ा था उनकी winning rates पे जबकि डॉनल्ड टरंप ने क्या बोला था बोला क्लाइमेट जैसी कोई चीज ही नहीं नेचर है वो अपने आप से adjust कर लेगी हमें तो फस continue करना है जो कु कर देंगे कि हाँ जी हमें इस मुद्दे को सॉट आउट करना है जैसे कोविड के लिए काम किये गए तो lawmakers नहीं तो काम किया फिर उसके बाद में executive का रोल आ जाता है तो executive के ओपर दबाव कैसे बनेगा कि जब आप उनको vote देने के time पे उनसे पूछ हो कि वही आपका agenda क्या agenda अगर उन्होंने बता दिया और वो agenda आपको suitable लगता है तो उसके basis पे अगर आप vote देते हो फिर उनकी accountability fix करने के लिए आप काम करते हो लगातार तो देखो फिर बाद में जो demand हमारी होनी चाहिए पांच basic चीजे मैं बार बार बोलता हूँ रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास नहीं करेंगे, तब तक फिर कोई serious होने वाला है ही नहीं, तो यहां पर जो research है, वो लोक निती CSDS का है, उसके बारे में data बताया हुआ है, ओके, जो main theme थी वो हमने देखी लिए, ठीक है, schedule cast के जो लोग है, schedule tribe के जो लोग है, वो in healthy issues को लेकर ज्यादा respondent थे, उन्होंने क्या जाता है, कि health care protection तो provide करो, आप कम से कम, जिसमें private health care facilities है, उसको भी expand कर सकते हो, दूसरा public health care, ये चीज तो बार बार बोली जाती है, कि health और education, ये दो तो देखो government को अपने हाथ में रखनी चाहिए, ने तो private sector में क्या है, ज्यादा से ज्यादा फिर exorbitant prices apply की जाती है, बहुत जादा solution किया जाता है, जो भी मरीज होता है, या फिर जो भी students होता है, गरीब families से बिलॉंग करने वाले, ठीक है, तो ये है पुरा मुद्धा, आगे चलता है, वर्ल पेस में news है, देखो, देवुबाद जीत गए confidence motion, और ऐसे में नेपाल में आप सरकार बन गई है, कॉंग्रिस की, और इंडिया के लिए थोड़ा सा favorable है, क्योंकि इंडिया की तरफ KPS OLI का क्या scene था, वो तो देखो, चाइना प्रो चाइनीज थे, ठीक है, कल में एक article पढ़ रहा था हिंदी में, जनसत्ता में आया था, जिसमें बता रहे थे कि, मतलब उन्होंने अपनी प हमारी खुद की जो culture है, जैसे राम मंदिर का जो मुद्दा है था, ध्यान होगा, कि बोला, राम जन्म भूमी नेपाल में है, ना कि यूपी में, यहां तक उन्होंने statement दे दिये थे, चाइना की communist party को राजी करने के लिए, KPS OLI ने एक नया ही map draw कर दिया था, जिसमें जो ल पुलेक, लिंपियादूरा और काला पानी वाला रिजन ट्राइंगल जो डिस्प्यूट था, टेरिटोरियल डिस्प्यूट, तो उसको लेकर के भी इंडिया से दो-दो हाथ कर लिए, लगबग इंडिया और नेपाल मिलके अठारा सो किलोमेटर की बॉर्डर शेयर करते है तो वहाँ पर अगर डिस्प्यूट रहेगा और दूसरी तरफ चाइना की प्रेजन्स वहाँ पर है, तो ऐसे में तो इतना आसान नहीं रहेगा देवुबा के लिए कि हाँ जी, ये जो शेर बहादूर देवुबा बड़ा आसानी से वहाँ पर काम कर पाएंगे, चैलिंज अफगानिस्तान और पाकिस्तान की बीच में खीस्तान इतनी लंबी बढ़ गई कि अफगानिस्तान ने अपने जो एन्वोईज हैं, डिप्लोमेट्स हैं, उनको निकाल लिया, जैसे कि हमने देखा था न, एक एन्वोई की बेटी को अबडेक्ट कर लिया गया था, वहाँ उनमें क्या था कि एक तो प्रिजनर्स का स्वैप, इरान ने जिन लोगों को जैल में रख रखा है, यूएसे के जो लोग हैं, और जो यूएसे ने इरान के लोगों को रख रखा है, उनके बीच में ये था कि आप हमारे जैल में रखे हुए प्रिजनर्स, आप हमारे कैद को छोड़ते हैं ऐसा एग्रिमेंट हुआ था तो जो की जैक पुआ से बिलकुल डिफरेंट ठीक है जो जो जॉइंट कॉंप्रेंसिव प्लाइन ऑफ एक्शन साइन हुआ था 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 जिसमें नुक्लियर वैसलिटीज को कंट्रोल करना इरान के उपर सैंक्शन्स को अटाना वो सारे एग्रिमेंट्स फाइनलाइट हुए थे उसके अलावा ये काम हो रहा था पर वोई चीज़ यूएसे ने डिनाय कर दिया तो अभी फिर सा टक गया है वियना में इंटर वियना टॉक्स सल रही हैं जैक पुआ को लेकर के कि कैसे भी करके रिवाइवल किया जाए त साहत में कौन? इरान? आगे चलते हैं. Economy page पर देखो, market है, वो record level पर चल रहा है, foreign portfolio investors ने बहुत पैसा निकाल लिया. होता क्या है कि foreign portfolio investors जो है, वो जैसे stock market में invest करते हैं, इसका मतलब वो shares purchase करते हैं किसी दूसरी company के तरू. ठीक है तो उसमें क्या हो जाता है कि उनका डिरेक्ट तो देको involvement होता नहीं है इंडियन मार्केट के अंदर वो किसी agent को दे देते हैं को दूसरी company को और पैसा ला करके वहां पर वो इंडिया में पैसा लगा देती है इससे क्या होगा कि वो मनमय आये तब पैसा अपना असानी रिलीज किये जाते हैं, sovereign bonds, bonds के अंदर investment थोड़ा सा rise होता हुआ, दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसके अलाबा, FDI और FPI में difference आपको पता होना चाहिए, कि जब भी किसी company में, अगर 10% से जादा investment कोई भी दूसरी entity करती है, that is, FDI, और 10% से कम अगर assets purchase किये जाते हैं, किसी भी company में, किसी भी entity के द्वारा, तो वो बोली, कोई भी, किसी भी का मतलब, जो foreign, foreigners हैं, उनके द्वारा, ठीक है, तो उसको बोल देते है, foreign portfolio investment, इसके अलाबा, यहाँ पर एक interview है, जिसमें बताया जा रहा है, कि हमारे यहाँ पर जो Indian technical companies है, technology companies हैं, उनको बाहर से पैसा उठाने salary, ठीक है, date थी, 20 June 2020, और आज के time पे भाव, उसको ठीक लगे, तो उसने sell out कर दिया, तो sell out करेगा, तो वो क्या हो गया, आज की date मानलो, 19 July 2021, तो ऐसे में, जो भी, पैसा उसका लगा था, खरीदते time पे, और जाब बेशते time पे, जो पैसा उसके पास में आ रहा है, तो ऐस में, जो बेचने का total amount रना, उस पर GST ना लगा करके, profit कितना कमाया है, उसने, उसके उपर अब GST लगेगा, ये बात यहाँ पर बोली गई है, ठीक है, जो profit है, margin जो create हो रहा है, उसके उपर tax लगेगा, इसके लावा, डिसकों companies का जो outstanding dues है, जो भी generation companies है, देखो, होता क्या है, electricity produce करने का काम कोई और company करती है, और फिर उसको distribute करने का काम कोई और करता है, ठीक है, तो ऐसे में distribution companies को discom बोला जाता है, और generate करने वाली companies को gencos बोला जाता है, तो ऐसे में discom क्या करते हैं, इन generate करने वाली companies से electricity करीते हैं, और फिर उनको बेचते हैं, बाटते हैं, तो ऐ वोड़ा सा करजाट डाउन हुआ है 15.25% से कम होकर के कितना हो गया 32305 करोड रुप्रे का मई मन्त में चलो अच्छी बात है इदर फिलिपकार्ट और एमेजॉन दोनों के लिए एंटि ट्रस्ट का मुद्दा चल रहा है इंडिया में कि यह दोनों बहुत गलत काम करते हैं ग एमेजॉन जो एक्टिविटीज परफॉर्म करती है न बोलो वो गलत एक्टिविटीज हम बिल्कुल परफॉर्म नहीं करते तो हमें सही सोच समझ करके आप ट्रेट करो अच्छा एक चीज मैं यह आप बताना बोल गया डिसकॉम्स का और यह जो डेटा है वो कहां से कलेक् लो रिसेंटली प्राप्ती पोर्टल न्यूज में था यह क्या है तो यह पावर सेक्टर से रिलेटेड़ है यह ध्यान रखो गया ठीक है इसके लावा तो न्यूद छोटी सी है कि OPC प्लस कंट्रीज ने देखो एग्रिमेंट लिया है कि हाँ हम बिल्कुल सप्लाई को थो बढ़ रही है यह चीज़े बताई जा रही है OPC प्लस कंट्रीज के बारे में आप एक बार जरूर पढ़ोगे स्पोर्ट स्पोर्ट स्पेज के अगर बात करें तो कल इंडिया का जो साइकंड ग्रूप गया हुआ है एक तो देखो इंगलेंड और दूसरा भी गया हुआ ह किदर श्रिलंका में तो फर्स्ट ओडियाई में नई टीम ने बिल्कुल जीता है मैच अच्छे तरीके से परफॉर्म किया इन्होंने इसान किशन ठीक है क्रिकेटर इन्होंने डैब्यू मैंच में ही 59 रन स्कोर किया है अच्छा खासा इस तरीके से जो कोविड इंफेक्शन हो चुका है वह सारी चीजें बताया जा रहा है ठीक है इसके अलावा आप देख सकते हो कि इंटरनेशनल बैटिंग रैकेट्स बहुत सारे एक्सपोज हो रहे हैं धीरे-धीरे जो बोलियां लगाई जाती है बाहर बैठ करके इम्रान खान की मूवी देखना मुझे एक सेकंड रुका आप कौन सी थी इम्रान आजमी की मूवी है जननत उसमें बैटिंग अच्छे से दिखाते हैं कि किस तरीके से वह पैसे लगाता है क्रिकेट मैचेज में और एक्जामपल भी कौन सा था इंग्लेंड के अंदर वह नेट्वेस्ट ट्रॉफी थी उ अच्छा परफॉर्म किया फिर इंडिया जीता था वह मैच तो उस मैच से वह शुरू होती है मुवी जननत मुवी है मुवी बहुत अच्छी है देखना आप एक बार खेर तो डिसकेशन में देखो इतना ही है थैंक्यू वेरी मच और कोई डाउट हो कुछ कमेंट करना हो प्लीज बताईया थैंक्यू